हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं In The Bazaars of Hyderabad, जो कि एक ब्रिलियंट पीस ऑफ राइटिंग है by Indian women Sarojini Naidu. ये जो पोइट्री है स्वदेशी मूवमेंट के दौरान लिखी गई थी और उस समय फ्रीडम मूवमेंट काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रहा था और उस टाइम पे लोग कह रहे थे boycott foreign products, European products को सब बॉयकॉट करने की बात कर रहे थे और कह रहे थे हमारे जो इंडियन मैन्युफैक्चरर और इंडियन के लोगों लोगों से ही सामान खरीदने की बात रखी जा रही थी, क्योंकि इंडिया में भी काफ़ी वैरायटी ऑफ गुड्स है, काफ़ी टैलेंटेड लोग हैं, काफ़ी काफ़ी वैरायटी ऑफ थिंग्स मिल सकती है। आपको फॉरेन पे डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। जब तक हम अपने इंडिया को ही बेटर नहीं बनाएंगे तो आप कैसे फ्रीडम कर सकते हैं, अपने आप को कैसे फ्रीडम मानेंगे। सो, इसमें ही बात हो रही थी हमारे प्रोडक्ट जो लोकल को वोकल बनाने की बात हो रही थी। और साथ ही साथ Sarojini Naidu ने ट्राई किया कन्वे करने की एक मैसेज कोशिश किया है कि हमारा जो ट्रेडिशन है काफ़ी रिच है, they don't need any foreign product, हमें किसी फॉरेन प्रोडक्ट की नीड नहीं है, हम सर्वगुण संपन्न एक देश है, हमारे पास सारे गुड्स है, सारे फैसिलिटीज़ है। वो एक पिक्चर डिस्क्राइब करने की कोशिश की है जहाँ पे एक बाज़ार है, बाज़ार में लोग कैसे अपने सारे गुड्स बेचते हैं और सारे टाइप के आपकी डिमांड सेटिस्फाई भी हो सकती है। और हैदराबाद की ब्यूटी को बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने दिखाया है, हैदराबाद की मार्केट की ब्यूटी को। और ये जो पोइट्री है ये क्वेश्चन आंसर फॉर्म में है या आप कह सकते हैं कन्वर्सेशन फॉर्म में है। ऐसा आपको लगेगा कि जो पोएट है Sarojini Naidu एक आ, किसी सेलर से बात कर रही है और उस बात को ही उन्होंने बहुत ही खूबसूरती थे बहुत ही खूबसूरती से या ब्रिलियंट ब्रिलियंटली काफ़ी अच्छे तरीक़ा से उन्होंने पोएम में ढाला है। आपको लगेगा ही नहीं कि आप पोएम पढ़ रहे हैं, आपको ऐसा लगेगा आप खुद ही बात करिए, आप ये दृश्य खुद देख रहे हैं। But before that let us know about who is Sarojini Naidu. Sarojini Naidu, जिन्हें कि नाइटेंगल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। नाइटेंगल ऑफ इंडिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके पोइट्री काफ़ी खूबसूरत होती थी। नाइटेंगल एक चिड़िया क्या नाम है, नाइटेंगल की आवाज़ आपको मदहोश कर देती है, उसी प्रकार इनकी पोएम भी आपको काफ़ी अच्छी लगती है। उसी तरह की पोइट्री भी काफ़ी खूबसूरत थी। इन्होंने इंडियन नेशनल मूवमेंट में हिस्सा लिया था और ये गांधी जी की फॉलोअर बन गई थी और इन्होंने एक बुक लिखी थी द बर्ड ऑफ टाइम, जिसमें कई सारे कलेक्शन ऑफ पोएम्स थी और उसी में से एक पोएम थी In The Bazaars of Hyderabad. आज जो पोएम को आज हम पढ़ेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का stanza number one. What do you sell, O ye merchant? Richly your wares are displayed.
Sarojini Naidu पूछती है मर्चेंट से, what do you sell O your merchant? अरे ओ मर्चेंट, तुम क्या बेचते हो? Richly your wares are displayed, तुम्हारे दुकान में बहुत सारे गुड डिस्प्ले हो रहे हैं। वेयर्स मीन्स गुड्स, डिस्प्लेड मतलब दिखना, रिचली तो मतलब जानते हो, रिच मतलब ज़्यादा, जिसके पास बहुत कुछ ज़्यादा हो, तो आपकी दुकान में बहुत सारे गुड्स दिख रहे हैं। Turbans of crimson and silver, तो इस क्वेश्चन के रिप्लाई में वो मर्चेंट रिप्लाई देता है, क्या मिल रहे हैं उनके दुकान में? टर्बन्स मिल रहा है। टर्बन यानी कि पगड़ी, आप पिक्चर देख सकते हैं टर्बन की, कैसी कलर की? क्रिम्सन, क्रिम्सन यानी कि रेड कलर एंड सिल्वर, पगड़ी जो कि आपको सिल्वर एंड रेड कलर में मिल रही है। Tunics of purple brocade, tunics एक फीमेल वेयर चीज़ है जो कि फीमेल्स लोग पड़ती पहनती है, जो कि स्लीवलेस होता है, आप पिक्चर देख सकते हैं। ब्रोकेड मीन्स एक फैब्रिक, कपड़ा। सो ट्यूनिक्स मिल रहा है कैसे? पर्पल कलर का। Mirror with panels of amber, जो और इनके दुकान में क्या मिल रहा है? मिरर मिल रहा है with panels of amber. Amber means metal, metal border वाला, जैसे कि आप पुराने ज़माने में एंशिएंट टाइप में देखे होंगे, काफ़ी डिज़ाइनर टाइप के मिरर आते थे जिसका बहुत ही सुंदर सा मेटल का बॉर्डर होता था। इनफैक्ट आज भी आता है, तो मैं आपको पिक्चर दिखा रहा हूँ, देख लीजिए, इससे आपको जल्दी समझ में आएगा। Daggers with handle of jade, daggers means चाकू यानी कि knife with the handle of jade, jade means stone. और इनके दुकान में मिलता है क्या? चाकू मिलता है जो कि जिसकी हैंडल स्टोन की बनी हुई है। Now coming to the second stanza, what do you weigh O you vendor? Sarojini Naidu फिर पूछती है, तुम क्या तोल रहे हो वेंडर? वेंडर, वेंडर जो सब्जी बेचता है या दाल बेचता है या जो भी राशन के दुकान में बैठता है उसे वेंडर कहते हैं हम। वो उससे पूछ रही तुम क्या तोलते हो? तो उस क्वेश्चन के रिप्लाई में वो वेंडर रिप्लाई देता है, saffron and lentil and rice. Saffron यानी कि केसर, लेंटिल मीन्स दाल, आई थिंक मसूर की दाल को लेंटिल कहा जाता है, एंड राइस मीन्स चावल। फिर Sarojini Naidu दूसरे क्वेश्चन पूछती है, what do you grind O ye maiden? Maiden means होता है यंग वुमेन। वह Sarojini Naidu पूछती है यंग वुमेन से कि तुम लोग क्या पीस रही हो? तो यंग वुमेन उनके रिप्लाई में देती है सैंडलवुड, हीना एंड स्पाइस। वो क्या पीस रही है? सैंडलवुड मीन्स चंदन, हीना मीन्स मेहंदी एंड स्पाइस मीन्स तो आप लोग जानते होंगे मसाले। What do you call O your peddler? अरे ओ पैडलर तुम क्या बेच रहे हो? ये बोल बोल के तुम क्या बेच रहे हो? पेडलर मीन्स आप हॉकर को समझ सकते हो, हॉकर जैसा आपके लोकेलिटी में भी आता है और कुछ बोलता है, जैसे कि आप लोग सुने होंगे चूड़ियाँ ले लो या कुछ सामान ले लो, वो लोग बोल बोल के सेल करते हैं। वैसे ही Sarojini Naidu पूछ रही है, अरे वो पैडलर आप क्या बेच रहे हो इतना बोल बोल के? तो पैडलर कहता है chessmen and ivory dice.
तो वो पेडलर जवाब देते हैं, वो बेचते क्या? Chessmen and ivory dice. Chessmen यानी कि चेस की गोटियाँ यानी कि मोहरे। And ivory dice is elephant teeth product, जो कि एलिफेंट के दांतों से जो प्रोडक्ट बनते हैं उन्हें आइवरी डाइस कहा जाता है। Here Sarojini Naidu wants to say that Hyderabad में सब कुछ मिलता है। हैदराबाद को, हैदराबाद बहुत वैरायटी ऑफ सामान मिलता है वहाँ पे, काफ़ी बड़ा बाज़ार है यहाँ। यहाँ सभी लोगों के लिए सब कुछ कुछ ना कुछ ज़रूर है। Now coming to the next stanza, what do you make O your goldsmith? Goldsmith means सोनार, जो सोना बनाता है। सोनारी Sarojini Naidu जाके सोनार के पास जाके पूछती है आप क्या बनाते हो? तो सोनार रिप्लाई देता है wristlet and anklet and ring. Wristlet यानी कि कंगन टाइप का चीज़ या ब्रेसलेट बोल सकते हैं आप, एंकलेट यानी कि पायल, एंड रिंग मीन्स रिंग यानी कि अंगूठी। सोनार फिर कहता है bells for the feet for blue pigeon, और बेल्स बनाई जाती है ब्लू पिजन्स के लिए। ब्लू पिजन्स आई थिंक कबूतर को कहा जाता है। Frail as dragon fly wings, और वो उसका वेट कितना होता है बेल्स का? बेल्स का वेट इतना लाइट होता है just like a dragon fly, एकदम ड्रैगन फ्लाई की वेट की तरह होता है या उससे भी कम होता है। वो बेल इतनी नाजुक होती है। Girdles of gold for the dancer, और हम लोग डांसर के लिए गोल्ड की ग्रिडल्स बनाते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा लड़कियों के कमर में ग्रिडल्स लगा रहता है जो कि बेली डांसर ऑल में करती है, तो वो गोल्ड का जो ग्रिडल्स बनाते हैं जो कि डांसर के द्वारा यूज किया जाता है। Scabbard for gold for the king, यानी इसके अलावा वो मयान भी बनाते हैं। स्कैबर्ड यानी कि मयान होती, मयान तलवार जिसमें रखा जाता है। सो इस पूरे स्टैंजा में हमने देखा कि एक सोनार क्या-क्या बनाता है। अब नेक्स्ट स्टैंजा में हम चलते हैं। नेक्स्ट स्टैंजा में हम देखते हैं Sarojini Naidu एक फ्रूटमैन से बात करती है और पूछती है what do you cry O ye fruitman, अरे ओ फ्रूटमैन तुम क्या बोल बोल के बेच रहे हो? तो इस पे जो फल वाले वो जवाब देते हैं सिट्रॉन, पॉमग्रेनेट या पल्प। सिट्रॉन एक लेमन के जैसा प्रोडक्ट होता है, पॉमग्रेनेट यानी कि अनार, एंड पल्प यानी कि बैर को कहते हैं। फल वाला ये तीन फ्रूट चिल्ला चिल्ला के बेच रहे हैं। Now what do you play O musician, फिर वो संगीतकारों से पूछती है Sarojini Naidu तुम कौन सा म्यूजिक बजा रहे हो? तो म्यूजिशियन रिप्लाई देते हैं सितार, सारंगी एंड ड्रम। वो म्यूजिशियन बताते हैं हम सितार बजाते हैं, सारंगी बजाते हैं एंड ड्रम बजाते हैं। आप लोगों ने ये सारे इंस्ट्रूमेंट देखा होगा, नहीं देखा होगा तो मैं सारे का पिक्चर्स डाल देता हूँ, आप देख लीजिए। के बाद Sarojini Naidu मैजिशियन से पूछती है तुम क्या जप रहे हो, तुम क्या बोल रहे हो, तुम क्या चैंट कर रहे हो। चैंट यानी कि जपना, लाइक हम मंत्र बोलते हैं तो हम लोग बोलते हैं ना चैंट कर रहे हो।
तो इस पर वो मैजिशियन रिप्लाई देते हैं, they are chanting a divine thing that will be long lasting forever to make the future better. यानी कि जो मैजिशियन है वो एक ऐसा डिवाइन मंत्र पढ़ रहे हैं जो कि आपके फ्यूचर को ब्राइट करेगा और जो कि बहुत दूर तक चलेगा, आपके फ्यूचर तक चलेगा। Now coming to the last stanza of this poetry, what do you weave O ye flower girls. आप sarojini naidu फ्लावर गर्ल्स से पूछती है तुम क्या बुनती हो। वीव क्या मतलब बुनना। With tassel of azure and red. Tassel means गुच्छे को, यानी कि बंच को, बंच ऑफ फ्लावर कहता है ना, वैसे ही। एज्योर मीन्स कलर होता है और रेड मीन्स, रेड तो जानते हैं, एज्योर मीन्स ब्लू कलर होता है बाय द वे। sarojini naidu पूछती है तुम इस नीले और लाल रंग के धागों से क्या बुन रही हो, क्या गुच्छा बना रही हो। इस पर वो फ्लावर गर्ल्स रिप्लाई देती है वो सहरा बनाती है, दूल्हा और दुल्हन के लिए सहरा बनाती है और साथ ही साथ वो चैपलेट्स ऑफ गार्लैंड बनाती है दूल्हा और दुल्हन के लिए, मतलब फूलों की माला बनाती है और उसकी सेज को सजाने के लिए, उनके बेड को सजाने के लिए भी वो मालाएं बनाती है। जब न्यू न्यू शादी होती है तो दूल्हा और दुल्हन के बेड को फूलों से सजाया जाता है, उसके पूरे रूम को डेकोरेट किया जाता है, तो वही सब का काम करती है ये। Sheet of white blossom new gather to perfume the sleeps of dead, यानी कि हम सफ़ेद रंग की, सफ़ेद फ्लावर की बनी हुई एक फूलों की चादर बनाते हैं जो कि हम मरे हुए लोगों के ग्रेवयार्ड पे चढ़ाते हैं। सो ये था हमारा लास्ट स्टैंजा। और लास्ट स्टैंजा में हम देखते हैं जो फ्लावर गर्ल है वो क्या-क्या करती है और क्या-क्या फ्लावर से वो बेचती है और क्या-क्या बनाती है। इन शॉर्ट sarojini naidu कह रही है हैदराबाद में अगर आप आओगे तो यहाँ आपको वैरायटी ऑफ थिंग्स मिलेगी, सबके लिए कुछ ना कुछ है। और साथ ही साथ ये मैसेज दे रही है हमें स्वदेशी प्रोडक्ट यूज करना चाहिए और ब्रिटिश के प्रोडक्ट या किसी भी दू-, दूसरे देश के प्रोडक्ट हमें यूज़ नहीं करने चाहिए। जब हमारे देश के पास ये सक्षमता है कि वो खुद प्रोड्यूस कर सकते हैं तो हमारे गुड को, हमारे गुड्स को ही हमें ख़रीदना चाहिए ताकि जो लोकल वर्कर है उसे ज़्यादा बेनिफिट हो, यानी कि लोकल को वोकल बनाने की उम्मीद की जा रही है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया हो। अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Keep learning, keep supporting.